तो चलिए आपको TDS TCS का रिविजन लेक्शर अल्रेडी बिल चुका है जो कि दो घंटे से जादा का है आज हम करने वाले एक क्विक रिविजन का रिविजन तो क्विक रिविजन है वो मैं TDS TCS टॉपिक का कराने वाला हूं क्योंकि यह टॉपिक C.A. इंटर्मीडियेट में 8 माक्स कवर करेगा C.A. फाइनल में यह 12 माक्स कवर करेगा और 8 या 12 माक्स जब कवर करता है तो you can say that that topic is very important for your examination so just try to listen this lectures चलिए स्टार्ट करते है सबसे पहली section TDS में होती है that is the section number 192 अब एक बाह समझना 192 है वो किस पे TDS काटते है salary जो है वो salary पे TDS कटेगा question ही आता है sir pair कौन होना चाहिए तो pair is a any person कोई भी person है वो TDS काटेगा पेई कौन होना चाहिए employee employee को अगर पेमेंट करते है तो TDS कटेगा लेकिन एक बात हो employee resident होना चाहिए non resident कोई भी चलेगा resident है non resident इसी section में TDS कटेगा कौन सी rate से कटेगा यहाँ पे जो TDS करता है वो बेटा slab rate से कटेगा तो जो भी slab rate रहेगी उस rate से TDS काटना पड़ेगा यहाँ पे कोई भी limit नहीं ह obviously जब basic exemptions से ज़्यादा का salary है तो उस particular case में TDS कटेगा एक और चीज़ समझना TDS है वो कौन से event पे काटना है कौन से time पे काटना है at the time of payment और crediting the party which ever is earlier लेकिन एक चीज़ समझना यहाँ पे total 7 ऐसे cases होते है जिसमें TDS है वो सरफ payment के time पे काटना पड़ेगा कहां कहां पे ए and dividend का payment यहाँ पे सिरफ payment के time पे TDS काटना है crediting the party के time पे नहीं काटना एक और चीज़ समझना कि यहाँ पे TDS की जितनी भी rate रहती है वो rate आपकी flat rate रहती है या उसमें health and education says सरचार जोड़ना पड़ेगा right answer is flat rate लेकिन एक चीज़ समझना दो cases में आपको health and education says है और सरचार है वो आपको consider करना पड़ेगा एक तो आप payment अगर non-resident foreign company को कर रहे हो या फिर आप किसी को salary का payment कर रहे हो तो उस particular case में आपको health and education says को consider करना ही पड़ेगा सरचार को भी करना पड़ेगा अगर सरचार लग रहा है तो उसके बाद में 192 के बाद में आपकी next section आती है that is the 192A और 192 है वो बात करती है EPF की Employee Provident Fund से आपको कुछ पैसा मिलता है और अगर वो पैसा taxable है तो इस particular section में TDS कटेगा लेकिन सर एक बात बताईए यहाँ पे पेयर कौन होगा तो यहाँ पे भी आपका जो पेयर है वो any person सर एक बात बताईए यहाँ पेई कौन होगा तो पेई आपका Employee ही होगा मिस यहाँ पे जो Employee को पेमेंट कर रहे है तो उस particular case में TDS कटेगा लेकिन एक बात बताईए यहाँ पे सर रेट क्या होगा तो यहाँ पे रेट है वो आपका 10% है लेकिन इसमें एक चीज समझता है नॉर्मली क्या होता है अगर आप किसी भी पेई को पे है कि अगर पेई ने अपना pen number नहीं दिया पेई जो है उसने अपना pen number नहीं दिया तो उस particular case में जो TDS काटा जाएगा ना वो MMR की रेट से काटा जाएगा maximum marginal rate की रेट से काटा जाएगा एक और चीज समझना यहाँ पे TDS तभी काटना है जब maturity amount है वो 50,000 रुपेज और मो जादा है तो यहाँ पे TDS काटेगा अब उसके बाद में section आती है 193 कर गे और 193 बात करती है interest on security कि अगर आपको security पे कोई interest मिलता है debenture bonds पे वगरा that is called security तो इसमें TDS काटेगा तो यहाँ पे पेर है that is the any person कोई भी person हो सकता है लेकिन से एक बात बताएए यहाँ पे पेई क national cases होते हैं जहाँ पे TDS नहीं कटता एक तो अगर कोई भी तुमारा जो security है वो government security है तो TDS नहीं कटेगा लेकिन उसके दो exceptional है एक तो तुमारा 8% saving taxable bonds 20103 वाला और दूसरा तुमारा 7.75% saving taxable bonds 2018 है और उस पे interest जो मिल रहा है वो 10,000 से जादा है तो इस section में TDS काटना पड़ उसके बाद मैं अगर माल लो आप GIC को interest पे कर रहे हो LIC को interest पे कर रहे हो तो उस particular case में यहाँ पे TDS है वो नहीं कटेगा और DMAT securities जो रहेगी DMAT securities के case में यहाँ TDS नहीं कटेगा यह तुमारी 193 हो जाती है उसके बाद मैं next section पे चलते है that is the 194 अब एक बात समझना 194 है वो बा 10% की rate से TDS काटना है एक और चीज समझना यहाँ पर एक exceptional case है कि अगर individual को dividend दिया जा रहा है और individual को dividend दिया जा रहा है तो उस particular case में TDS नहीं कटेगा उसके बाद में एक section आती है that is the 194A 194A जो बात करती है वो interest की बात करती है लेकिन interest कौन सा security को छोड़के because security का interest है वो already यहाँ पर cover हो चुका है तो इसको छोड़के कोई भी interest रहेगा उसका TDS आपका यहाँ पर कटेगा लेकिन एक बात बताईए यहाँ पर pair कौन होगा तो मैं बोलूँगा यहाँ पर pair है वो any person मिस कोई भी person किसी को interest पे करेगा तो TDS काटना पड़ेगा लेकिन बेटा यह section क्या बोलती है कि अगर कोई भी individual और हुप pair है तो उनको TDS काटनी की जरूरत नहीं है individual और हुप है तो they are not required to deduct the TDS लेकिन एक चीज़ समझना individual हुप है इनका last year का last year जो था वो last year का turnover है that is more than 1 करोड या फिर gross receipt है profession के case में more than 50 lakh है तो इनको TDS है वो काटना पड़ेगा तो देखिए normally इस section में individual हुप को TDS नहीं काटना लेकिन अगर individual हुप का last year का turnover more than 1 करोड है gross receipt more than 50 lakh है तो उस case में individual हुप को भी इसमें TDS काटना पड़ेगा एक और चीज़ समझना वेटा आप इसको ऐसे याद रख सकते हैं कि ये वाला जो concept है ये आपकी 6 section में cover होगा that is the rear hijack करके आप याद रख लीजिए rear hijack का मतलब यहाँ पे R का मतलब 194 R, H का मतलब 194 H, I का मतलब 194 I, J का मतलब 194 J, A का मतलब 194 A and C का मतलब 194 C मिस यहाँ पे total ये 6 section ऐसी है जिसमें pair जो है वो individual हुप है तो TDS नहीं काटना लेकिन individual हुप का last year का turnover 1 करोड से जादा था gross receipt 50 lakh से जादा था तो individual H, I को TDS काटना रहेगा सर एक बात बताएगे यहाँ पे पेई कोन होना चाहिए तो यहाँ पेई जो है वो आपका resident person रहेगा मिस resident person को अगर आप interest पे कर रहे हो तो TDS कटेगा यहाँ पे TDS का rate क्या रहेगा 10% रहेगा लेकिन एक बात समझना है यहाँ पे कुछ limits है और limits यह है कि up to 5000 तक आप किसी को भी interest पे कर रहे है पर random तो TDS काटने की ज़रुवत नहीं है लेकिन एक चीज़ समझना कोई भी bank है या फिर cooperative bank है या post office है वो interest पे कर रहे है तो उसमें limit 40,000 का हो जाएगा 40,000 से ज़्यादा interest है तो ही TDS काटना है लेकिन अगर कोई senior citizen है तो उस particular case में यह limit है वो आपका 50,000 हो जाएगा 50,000 से ज़्यादा है तो ही TDS काटना है लेकिन कुछ cases ऐसे है जहाँ पे TDS नहीं कटेगा एक तो आपका saving bank interest का अगर कोई भी interest मिलेगा तो उस पे TDS नहीं कटेगा उसके बाद 194A के बाद में अपन चलते हैं next section पे that is 194B और 194BB को साथ में पढ़ेंगे 194B यह बोलता है कि अगर आपको कोई भी winnings होता है winnings किस से होता है या तो lottery से होता है puzzle से होता है game show से होता है card game से होता है that is call your winning तो उस पे TDS 194B में कटेगा बड़े लोग और 194BB क्या होता ह बहुत बड़े लोग बहुत बड़े लोग पैसा किस पे लगाते है जो भी horse races होती है वो horse races पे पैसा लगाते है अब एक बास समझता है यहाँ पे pair कौन होना चाहिए any person means any person means कोई भी person है इसमें TDS काटना पड़ेगा pair है वो any person अब यहाँ पे pay कौन है sir pay है वो भी any person rate क्या रहेगा 30% रहेगा और TDS तभी काटना है जो winning का amount आपका 10,000 से ज्यादा है तो ही TDS काटना है if winning amount is more than 10,000 तो TDS काटना है otherwise इस section में TDS काटने की ज़रुवत नहीं है pair any person pay any person rate 30% और अगर माल लो winning है वो 10,000 से ज्यादा है तो TDS काटना है अब एक बास समझता winning अगर मा को जा जुगा है उसके बाद ही वो winning को release करेगा उससे पहले वो winning को release नहीं करेगा उसके बाद मैं next section पर चलते है 194C और 194C बात करता है contract की के contract के case में TDS है वो 194C में काटना पड़ेगा अब एक बात समझना यहाँ पे pair कौन होगा तो यहाँ पे pair है वो any person कोई भी person हो लेकिन इंडिविजुल हो पी ब्योई का last year का turnover वन करोट से जादा है gross receipt 50 lakh से जादा है तो उनको TDS काटना पड़ेगा यह रिया हाईजेक में आता है देखिए 194C है यह तुमारा रिया हाईजेक में आता है तो इंडिविजुल होग को TDS नहीं काटना पड़ेगा अगर ला TDS कटेगा लेकिन सर एक बात बताईए यहाँ पर TDS की rate क्या रहेगी TDS की rate depend करेगी pay pay के pay कौन है अगर pay है वो individual हुप है तो TDS की rate 1% रहेगी और अगर मानलो वो individual हुप नहीं है कोई भी other person है तो TDS की rate है वो 2% रहेगी एक और चीज़ समझना इस section में TDS तभी काटना है ज तो ही TDS काटना है otherwise TDS नहीं काटना single contract more than 30,000 या aggregate पूरे साल का मिला के 1 lakh से जादा हो जाता है तो TDS काटना है अब एक और चीज़ समझना यहाँ पर advertisement है वो आपके contract में आएगा उसके बाद catering contract में आएगा transportation of goods or passenger by any mode other than railway है वो आपके contract में आएगा and उसके साथ में अगर मान contract में आजाएगा लेकिन यहाँ पर चीज़ समझना अगर कोई भी ट्रांसपोर्टर का service आप लेते हो और वो ट्रांसपोर्टर एक declaration दे देता है कि उसके पास में पूरे साल में किसी भी दिन 10 से ज्यादा वहीकल नहीं है और वो अपना pen number दे देता है तो उसका TDS काटने की अब यहाँ पर चीज़ समझना अगर मालो कोई भी production house से आप कोई भी program बनाते हो specification आपने दिया है और उसके accordingly कोई भी program बनाके दिया जाता है आपकी specification के हिसाब से और आपके patent जो copyright है वो भी आपको transfer हो जाता है तो उस particular case में 194C में TDS आएगा लेकिन एक चीज़ समझना अग अगर मालो यहाँ पर already produce program है उसको अगर आप display करते हो तो उस particular case में TDS नहीं कटेगा एक और चीज़ समझना आपका client है वो advertisement agency को payment करता है 194C में TDS कटेगा बट advertisement agency यहने किसी newspaper को यहाँ यहाँ पर new channel को payment करती है तो उस particular case में TDS काटने की ज़रुवत नहीं है एक और चीज बार क्या करते है transportation charges भी ले लेते हैं तो क्या transportation charges लेते हैं उस particular case में क्या transportation charges जो है उस पर TDS है वो आएगा answer is no because यहाँ पर contract हो sale का contract माना जाएगा और petrol pump station जो है वहाँ तक filling station तक sale का contract है और यहाँ पर even transportation charges बिल में अलग से बताया हुआ है तो भी उस पर TDS नहीं आएगा एक और चीज़ समझता है यहाँ पर जब job work का bill बनता है तो उसमें material की cost भी होती है और labor की cost भी रहती है तो क्या material वाले cost रहेगा उस पर TDS काटना है answer is no material वाले पर TDS नहीं काटना है सिरफ बाकी वाला जो component रहेगा उस पर TDS काटना है लेकिन bill में अगर separately नहीं बताया हुआ ह रहेगा उस पर आपको TDS काटना रहेगा यह आपका 194C हो जाता है अब एक चीज़ समझा तीन section है वो similar section है उसको मैं एक साथ में ले रहा हूँ एक तो तुम्हारी section है 194D करके और 194D को आप याद रखेंगे दलाल दलाल का मतलब होता है insurance agent का commission तो जो commission रहता है किसका insurance agent का उस TDS 194G में कटेगा और एक section होती है 194H 194H का मतलब होता है जो भी other commission and brokerage रहेगा उस other commission and brokerage पे TDS 194H में कटेगा अब एक पास समझता है इन तीनों section में pair कौन रहेगा तो सबसे पहली section है उसमें बेटा pair है वो any person है मिस कोई भी person है तो चलेगा दूसरी वाली जो section है उसमें भी ज individual है या HUP है वो pair है तो उसको TDS नहीं काटना लेकिन individual HUP का last year का turnover 1 crore से जादा है या gross receipt 50 lakh से जादा है तो individual HUP को TDS काटना रहेगा सर यहाँ पे pay कोन है तो पहली वाली section में pay है वो resident person है मिस किसी भी resident person को अगर आप commission and brokers पे करते हो sorry commission पे करते हो insurance agent को resident agent है तो यहाँ पे TDS कट हुआ है और एक बात बताओ 194 H में लिखा हुआ है resident person है तो TDS कटेगा अब एक चीज़ समझना इन तीनों ही section में आपकी जो rate रहेगी वो 5% रहेगी 5% की rate से TDS काटना है और TDS तभी काटना है जो commission आप pay कर रहे हो वो 15,000 पर एनम से जादा है किसी भी person को जो commission पे कर रहे हो या credit कर रहे हो वो 15,000 पर एनम से जादा है तो ही TDS काटना है तो देखो तीनों section है वो similar similar है तीनों में rate है वो 5% है और limit है वो 15,000 है लेकिन एक चीज़ समझना 194 H से related कुछ clarification है पहला clarification देए कि कोई भी security से related अगर कोई भी commission रहेगा commission and broker security से related जैसे underwriter commission वगरा रहेगा तो उस पे कोई भी TDS है वो नहीं कटेगा एक और चीज़ समझना ये BSNL, MTNL वाले क्या करते है जो call center जो booth होते है वो calling booth वाले जो PCO रहते है उनको जो commission देते है उस पे कोई भी TDS है वो TDS काटने की ज़रुवत नहीं है करके यहाँ पे 194 D, G और H है वो complete हो जाता है उसके बाद मैं अपन बात कर रहे है 194 DA करके 194 DA का मतलब होता है death after, death after means आपको death after क्या चीज़ होगी security चाहिए आपको चाहिए यहाँ पे life insurance policy तो एक चीज़ समझना अगर कोई life insurance policy है और उसका maturity हो जाता है और वो maturity taxable है तो इस particular section में TDS कटेगा सब पहले पेर कौन होगा तो इस section में पेर होगा any person मिस कोई भी person उसको TDS काटना है पेई कौन होगा resident person मिस resident person को अगर आप पे कर रहे हो maturity amount तो TDS काटना है यहाँ पे rate रहेगी 5% और इसमें TDS तभी काटना है जब maturity amount है वो maturity amount 1 lakh रुपेज और मोर है मिस maturity amount 1 lakh रुपेज और मोर ह का मतलब जो maturity amount जित माइनस जितना आपने premium pay किया तो उसको less कर दीजिए तो जो भी income component है उस पे 5% की rate से TDS कटेगा एक और चीज़ समझना है यहाँ TDS तभी करता है एक तो keyman insurance policy है तो TDS करता है और दूसरा अगर आपने premium pay करते time जो deduction में ATC में limit दे रखी है 10% of policy value 15% of policy value 20% of policy value उससे ज़्यादा premium pay किया तो maturity taxable होगी और maturity का amount अगर 1 lakh और more है तो इस particular section में TDS कट जाएगा उसके बाद में section 194D हो गया G हो गया उसके बाद में आपका H हो गया अब अपन चलते है 194IE पे और 194IE का मतलब होता है आपका rent और rent में TDS इस particular section में काटना है rent को कैसे याद रखा इसमें TDS काटना पड़ेगा पेई कौन होगा resident person resident person को payment कर रहे है तो TDS काटना एक और चीज़ समझना है यहाँ मैंने बोला pair में any person लेकिन obviously यहाँ पे individual और HIV को TDS नहीं काटना individual और HIV को TDS क्यों नहीं काटना क्योंकि यहाँ पे यह रिया hijack में आता है 194IE वो रिया hijack में आत या फिर equipment का है तो 2% की rate से TDS काटना है एंड बेटा अगर मानलो आपका furniture है या फिर आपका land है या building है तो उसमें आपको 10% की rate से TDS है वो काटना है एक और चीज़ समझना इसमें TDS तभी काटना है जब आप किसी को rent दे रहे है वो rent पूरे साल का मिला के 2,40,000 से जादा है मिस more than 2,40,000 है तो ही TDS काटना है अगर कोई भी refundable deposit है उस पे TDS नहीं आएगा non refundable deposit है non refundable deposit पे TDS है वो आपका आजाएगा अब एक और चीज़ समझना अगर आप long term lease लेते हैं और उसके लिए upfront lease charges पे करते हैं तो उस particular case में जो upfront lease charges आपने पे की lease लेने के लिए उसको rent नहीं तो passenger service fees पे कोई भी TDS है वो TDS काटने के ज़रुवात नहीं है उसके बाद मैं next section पे चलते है that is the 194 IA अब एक बात समझना 194 IA को आप ऐसे याद रखोगे कि अगर आपने कोई भी immovable property है वो immovable property acquire करते हो immovable property acquired करते हो लेकिन rural agriculture land in India को छोड़के अगर rural agriculture land in India है उसको छोड़के कोई भी immovable property है वो आप acquire करते हो sir pair कौन होना चाहिए तो यहाँ पे pair है वो any person है कोई भी person हो सकता है pay कौन होना चाहिए आपका resident person होना चाहिए एक बात समझना यहाँ पे TDS की rate 1% है 1% किसको या तो consideration या फिर stem duty value whichever is higher जो consideration और stem duty value whichever is higher है उस पे 1% की rate से TDS आएगा एक और चीज समझना इस section में TDS तभी जब या तो आप जो consideration पे कर रहे हो या फिर stem duty value इन दोनों में से कोई भी चीज अगर आपका 50 lakh रुपेज और more हो जाता है 50 lakh रुपेज और more हो जाता है तो ही TDS काटना है otherwise TDS नहीं काटना तो मैंने क्या बोला देखिए 194 आईए पर्टिकुलर केस में TDS काटना पड़ेगा उसके बाद में चलते है 194 आईए पे एक बात समझना 194 आईए का मतलब होता है इम्मूवेबल प्रॉपेटी है उसको आपने रेंट पे लिया मिस इम्मूवेबल प्रॉपेटी को आप भाड़े पे लेते हो तो इस पर्टिकुलर केस में TDS कटेगा लेकिन सर रेंट तो अल्रेडी 194 आई में चला गया है लेकिन आपको पता है 194 आई में इंडिविजुल अगर पेर था तो TDS नहीं करता था यह सेक्षन स्पेसिविकली इंडिविजुल एचिव के लिए बनाई है और यहाँ पर यह सेक्षन यह बोलती है कि ऐसा कोई भी इंडिविजुल और एचिवेप है जो 194 आई में कवर नहीं होता है वो अगर रेंट पे कर रहा है किसी भी resident person को तो TDS आएगा TDS की रेट है वो 5% होगी तब ही आएगा जब आप रेंट पे कर रहे हो वो more than 50,000 है per month और part of the month मिस पर month और part of the month more than 50,000 है तो ही TDS आएगा एक और चीज़ समझना इस section में एक एंटिक चीज़ी आती है कि आपको TDS कब काटना है last month के रेंट से last month of the year और last month of the tenancy का जो rent रहेगा उस rent से आपको TDS काटना है एक और चीज़ समझना यहाँ पर आपको जो TDS है वो last month के rent से काटना है और अगर मानलो pay ने अपना pen number नहीं दिया तो 20% से TDS काटोगे लेकिन एक चीज़ समझना जो 20% का TDS amount रहेगा वो कभी भी last month के rent से जादा नहीं हो स capital gain में और Joint Development Agreement में जो builder होता है वो builder अगर कोई भी पैसा देता है जो builder है वो builder कोई भी पैसा देता है तो यहाँ पे payer होगा any person और यहाँ पे पे होगा resident person मिस builder है वो किसी resident person को कोई भी money देता है तो उस money वाले component पे TDS काट जाएगा at the rate 10% 10% की rate से यहाँ पे TDS काटेगा money वाल जाता है 194J, जे का मतलब याद रखोगे जानी दुश्मन, यह section यह बोलती है कि अगर मान लो आप किसी को fees for professional service pay करते हो, या फिर fees for technical service pay करते हो, या किसी को royalty pay करते हो, या किसी को non-compete fees pay करते हो, या किसी को director fees pay करते हो, तो इस particular section में TDS कर देगा, तो देखिए, fees for professional service, fees for technical service, royalty, non non-compete fees, director fees है, तो इस particular section में TDS कर देगा, तो इस section में TDS कर देगा, तो इस section में TDS कर देगा, क्योंकि यह रिया hijack में आता है, अब एक बात समझना है, यहाँ पे pay कोन होना चाहिए, किसी भी resident person को आप payment करते हो, तो TDS कर देगा, एक और चीज़ समझना है, यहाँ पे TDS की rate ह तो वो 10% रहेगी, 10% की rate से TDS काटना है, लेकिन एक चीज़ समझना, यहाँ पे कुछ exceptional cases है, पहला तो अगर आप किसी भी call center को payment करते हो, तो TDS का rate 2% हो जाएगा, दूसरी चीज़, अगर आप payment कर रहे हो, वो payment, अगर आप fees for technical service का payment कर रहे हो, तो 2% हो जाएगा, या फिर आप royalty जो दे रहे हो, वो royalty किस पे दे रहे हो, किसी भी movie के sale पे, exhibition पे, distribution पे, royalty है, movie के, तो movie से related अगर कोई royalty है, तो उस पे 2% की rate से TDS आएगा, तो TDS का rate 10% है, लेकिन एक तो call center को payment करते हो, तो 2%, अगर technical service का payment करते हो, तो 2% और royalty है, वो royalty movie के sale, distribution, exhibition से related है, तो उसमें 2% की rate स TDS आएगा, एक और चीज़ समझना, यहाँ पे TDS तभी काटना है, जब आप किसी को fees for professional service जो दे रहे हो, वो more than 30,000 per annum है, या फिर किसी को अगर technical service का payment करते हो, वो 30,000 से जादा है, या फिर आप अगर royalty का payment करते हो, वो 30,000 से जादा है, या आप non-compit fees का payment करते हो, वो 30,000 से जादा है, तो ही TDS कटना, एक चीज़ समझना, director fees के case में कोई भी limit नहीं है, no limit, इसका मतलब अगर director को आपने 10 रुपया दिया, तो भी आपको 1 रुपेज है, वो उसका TDS काटना पड़ेगा, तो director fees अगर आप किसी को कुछ भी payment करोगे, तो director fees पे TDS की कोई भी limit नहीं है, अगर आपका professional service है, technical service है, royalty है, non-compete fees है, उसके 30,000 का limit है, और एक और चीज़ समझना, यह limit separately देखे जाएगी, अगर आपने किसी person को 25,000 का professional fees पे किया, 25,000 का royalty पे किया, उसका TDS काटने की ज़रुआत नहीं है, एक और चीज़ समझना, यहाँ पर यह section यह बोलती है, कि अग अगर आप professional service पे करते हो, लेकिन वो professional service अगर आप personal purpose के लिए पे कर रहे हो, individual HOF है, वो professional service अगर personal purpose के लिए लेता है, तो इस particular section में TDS नहीं गड़ेगा, ऐसा concept 194C में भी आता है, अगर आपका personal nature का कोई भी contract है, तो even individual HOF का last year का turnover more than 1 करोड है, या gross receipt 50 lakh से जादा है, तो भी य अगर आप personal nature का है, तो इसमें TDS नहीं आएगा, एक और चीज़ समझना, individual HOF है, इवन उनका last year का turnover more than 1 करोड है, या gross receipt 50 lakh से जादा है, लेकिन अगर उसने किसी को royalty का payment किया, या non-compit fees का payment किया, तो TDS काटने की ज़रुवत नहीं है, अब एक और चीज़ समझना, यहाँ पे है, और hospital ने treatment किया, और यहाँ पे आपने health insurance ले रखा है, और health insurance company ये काम जो है, disbursement claim का काम देती है, TPA को third party administrator को, और third party administrator ने अगर hospital को payment किया, तो उस पे TDS 194J में काटना पड़ेगा, यह professional service माना जाएगा, और 194J में TDS काटना पड़ेगा, एक और next section आती है, that is the 194K, अब एक mutual fund या फिर UTI, mutual fund या UTI का आपको income मिलता है, तो इस particular section में TDS काटेगा, सबसे पहरी चीज़ सर, pair कौन होगा, तो pair यहाँ पे लिखा हुआ है, any person, any person का मतलग कोई भी mutual fund या UTI आपको payment करता है, pay कौन होना चाहिए, तो यहाँ पे कोई भी resident person है, resident person को payment करोगे, तो TDS काटेग लेकिन इसमें एक limit यह होती है, कि 5000 से जादा का payment है, तो ही TDS काटना है, otherwise TDS काटने की ज़रवत नहीं है, उसके बाद next section पर चलते है, 194 LA करके, 194 LA मतलब आपकी immovable property, ला, ला, ला का मतलब होता है compulsory acquisition, तो अगर माल लो आपकी जो immovable property है, वो immovable property का compulsory acquisition हो जाता है, उस पे compensation session मिलता है, इस particular section में TDS कटेगा, सर पेर कौन होना चाहिए, तो इस particular section में pair है, वो any person है, pay कौन होना चाहिए, resident person को payment करते हो, तो TDS काटना है, 10% की rate से TDS कटेगा, एक और चीज़ समझना, इस section में TDS तभी कटेगा, जब आपको compensation मिल रहा है ना, वो 2,50,000 per annum से ज़्यादा है, 1037 में, तो उस particular case में भी TDS नहीं कटेगा, 194 LA के बाद में next section होती है, that is the 194M, M का मतलब होता है, mix of section, और ये section ये बोलती है, कि अगर महानलो, आप किसी को contract का payment करते हो, या फिर professional service का payment करते हो, या फिर किसी को commission का payment करते हो, या फिर brokerage का payment करते हो, या फिर brokerage का payment करते हो, त या फिर brokerage, या professional service, या contract का, ये सब का मिला के payment करते हो, अब एक बात समझना है, यहाँ पे pair कौन होना चाहिए, तो pair में एक बात बताए, उन सब section में individual H.O.F. को अलग किया था, क्योंकि 194C, 194H, and 194J में, individual H.O.F. उसको TDS नहीं काटना था, अगर लास्ट येर का turnover, more than 1 crore नह अब एक चीज़ समझना, यहाँ वहाँ पे individual H.O.F. को TDS नहीं काटना था, as well as 194C में और 194J में तो ये लिखा था, कि अगर आप personal purpose के लिए वो service लेते हो, तो आपको TDS नहीं काटना, तो उन section में TDS नहीं काटना, क्या इस section में TDS काटना पड़ेगा, answer is yes, तो यहाँ पे pair म और किसी को जो payment कररे हो, वो 50 lakh रुपेज से जादा है, तो TDS काटना है, otherwise TDS नहीं काटना, तो अगर आप payment कर रहे हो, या जो credit कर रहे हो, वो 50 lakh रुपेज से जादा है, तो TDS काटना है, otherwise TDS यहाँ पे नहीं काटना, एक वर चीज़ आपर इंट्रेस्टिंग आती है, कि normally क् काटा है या फिर 194 IB में काटा है या फिर 194 M में काटा है तो वहाँ पर एक तो आपको 10 number की जरूरत नहीं है और दूसरी चीज़ यह TDS आपको जमा कराना पड़ेगा अगले महीने के 30 के अंदर अंदर फॉर्म फाइल करना पड़ेगा 26 QB QC & QD है वो आपको फॉर्म फाइल करने पड़ते हैं उसके बाद में next section आती है that is the 194 N करके N का मतलब क्या होता है आप क्या करते हो बैंक से यहां पर TDS कटेगा लें TDS की रेट क्या रहेगी पता है 2% TDS कटेगा in excess of the 1 करोड of cash withdraw जो cash withdraw कर रहे हो 1 करोड से जादा है तो उस particular case में आपका 2% की रेट से TDS कर जाएगा एक और चीज़ समझना 2% की रेट से TDS कर रहेगा 1 करोड से जादा का cash withdraw लेकिन एक चीज़ समझना अगर कोई account holder ऐसा है जिसने last के 3 previous years के return file नहीं किये और वो तीनो previous year की due date जा चुकी है last के 3 previous year के लिए return file नहीं किये और last के तीनो previous year की due date जा चुकी है तो उस particular case में उसको मैं से TDS और जो भी 1 करोड से जादा वाला cash withdraw रहेगा उस पर 5% की rate से TDS है वो कटेगा अब एक चीज़ समझना इसमें limit कितनी हुई 1 करोड के उपर वाले पर वाले पर TDS काटना है और 20 लेक वाली limit में 20 लेक के उपर वाले पर TDS काटना है 20 लेक तर TDS नहीं काटना है 20 लेक से विड्रो करते हैं तो TDS नहीं काटेगा अगर ATM operator है वो cash withdraw करता है तो TDS नहीं काटेगा या फिर जो तुमारे CRS होती है cash replenishment agency जो भी bank में cash को ATM में replace करती है वो TDS वो अगर cash withdraw करती है TDS नहीं काटेगा अगर कोई भी agent है या broker है जो कि PM उसमें that is the जो किसान मंडी होती है APMC उस 24 O को आप याद रखोगे online से और ये section ये बोलती है कि अगर मालो कोई भी आपका e-commerce वाला जो transaction है e-commerce e-commerce मतला online sale करते हो उस particular case में TDS कटेगा पेर कौन होगा जो भी e-commerce operator रहेगा e-commerce operator का मतलब होता है यहाँ पे जैसे flip card है Amazon है वो तुमारे e-commerce operator हो जाएंगे pay icon होना e-commerce operator है वो e-commerce participant का TDS काटेगा यहाँ पे TDS rate 1% रहेगी on the gross amount of the sale मला जो भी sale किया जैसे for an example BB virtual है Amazon पे book sale करती है Amazon ने 1 crore का book sale किया Amazon ने अपना marketplace fees उन्होंने काट के और 80 lakh का payment किया तो भी TDS 1 crore पे कटेगा 1 crore पे Amazon BB virtual का TDS है वो काटेगी 1 crore पे 1% की rate से यहाँ पे एक और समझना बहुत बार क्या होता है customer से सीधा पैसा अगर e-commerce participant को मिल जाता है लेकिन sale जो e-commerce operator ने कराई थी तो उस particular amount पे भी TDS यहाँ पे कटेगा एक और चीज़ समझना यहाँ पे TDS काटने की जरूरत नहीं है अगर e-commerce participant participant है वो individual and hua पे and e-commerce participant है उसने अपना pen number या फिर आएगा e-commerce participant individual hup है वो pen number आधार number देता है और पूरे साल की उसकी जो sale है वो 5 lakh तकी है तो उस particular case में TDS काटने की जरूरत नहीं है उसके बाद में 194 O के बाद में अपन चलते है 194 Q पे और 194 Q क्या बोलता है कि अगर आप purchase of goods करते हो और purchase of goods है आप कोई भी goods है वो purchase करते हो तो इस particular case में TDS कटेगा अब purchase of goods का मतलब क्या तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ pair कौन होना चाहिए तो pair होना चाहिए any person कोई भी person है लेकिन उसका last year का turnover है वो last year का turnover is more than 10 crore last year का turnover है वो 10 crore से जादा है pair is any person last year का turnover है वो 10 crore से जादा है pay कौन होना चाहिए कोई भी resident person है वो resident person होना चाहिए लेकिन goods कितने का purchase किया है 50 lakh रुपेज से जादा का है 50 lakh रुपेज से जादा का goods purchase किया है तो बेटा जो भी in excess of the 50 lakh रहेगा ना उस पे 0.1% की rate से buyer TDS काटेगा तो देखिए 194Q section क्या बोलती है 194Q जो section है वो यह बोलती है कि यहाँ पे pair कौन होना चाहिए that is the any person जिसका last year का turnover 10 करोड से जादा है last year का turnover है वो last year का turnover आपका 10 करोड से जादा है pay icon होना चाहिए resident person और अगर 50 lakh से जादा का goods है तो उस particular case में 50 lakh के उपर वाले amount पे 0.1% की rate से यहाँ पे TDS काटा जाएगा एक चीज़ समझना इस section में TDS काटा जाएगा at the time of payment और crediting the party whichever is earlier लेक लेकिन bill पहले नहीं आया आपने payment पहले कर दिया तो जितना पेमेंट कर रहे हो उस पे आपको TDS काटना पड़ेगा obviously every year का 50 lakh तो छोड़ दीजिए 50 lakh के उपर वाली purchase अगर किसी person से होती है तो इस particular section में TDS है वो काटना पड़ेगा under section 194Q अब एक और चीज़ समझना एक section रह और more की age हो गई है और उसकी दो ही तरह की income है एक तो उसको क्या मिल रहा है pension मिल रहा है और pension उस account में मिल रहा है जिस account से उसको interest भी मिलता है miss bank में कोई एक ही account है जिसमें pension आ रही है और उसी से interest मिल रहा है तो इस case में क्या होगा कि जो भी bank है वो notified bank होनी चाहिए वो किसी भ अगेरा को consider करेगी bank और bank क्या करेगी कि उसकी जो भी pension की income है, interest की income है, उस पे tax निगालेगी, tax निगालने के बाद जो भी tax आता है, जो उसमें से pension पे अगर TDS कर चुका है, तो उसको less कर देगी, बाकी वाले amount पे interest में से TDS है, वो काटा जाएगा, एक चीज़ समझना, इस section म अगर TDS कर जाता है, तो उस particular case में उस person को अपना return file करने की ज़रुवत नहीं है, that person is not required to file the return, that person is not supposed to file the return, उसको return file करने की ज़रुवत नहीं है, उसके बाद 194P के बाद में एक section होती है 194R करके, और यह 194R वाली section इसी साल आई है, यह section यह बोलती है कि अगर आप business में किसी को क यहां पर TDS काटना पड़ेगा, लेकिन एक बात समझना, यहां पर pair में मैंने बोला हुआ है any person, लेकिन obviously यहां पर individual और HOEB को TDS नहीं काटना, लेकिन individual HOEB का last year का turnover more than 1 करोड है, gross receipt 50 lakh से जाता है, तो individual HOEB को TDS काटना पड़ेगा, आप payment किस को कर रहे हो, किसी भी resident person को कर र पर TDS काटना है 10% की rate से, एक और चीज़ समझना, यह वाली section है यह आपकी 1 July 2022 से आई है, उससे पहले से नहीं है, तो June तक का जो भी percusate benefit दिया, उस पर TDS नहीं काटना, July से जो भी benefit percusate दिया, उस पर TDS काटना पड़ेगा, अब इस से related बहुत सारे clarification वगेरा है, जो मैंने आपको normal वाला जो revision lecture है, उसमें मैं आपको बता चुका, हूँ करके, so this is all about the TDS की sections करके, ठीक है, चलिए, अब अपन चलते है TCS में, तो TCS के case में सबसे पहली चीज़ तो यह है, कि TCS के case में section कौन सी होनी चाहिए, दूसरी चीज़ उसका nature क्या है, तीसरी चीज, सर एक बा 1 करके, 2060 subsection 1, यह section आना 5 goods कवर करती है, कौन कौन से 5 goods कवर करती है, सबसे पहले अगर माल लो आप जो sale कर रहे हो, कौन सा, alcoholic liquor for human consumption, मिस alcoholic liquor for human consumption, उस पे 1% की rate से TCS आएगा, दूसरा, अगर आप sale करते हो, scrap करके, तो scrap के case में 1% की rate से TCS आएगा, उसके बाद में, अगर आप coal lignite या iron ore sale कर रहे हो, उस पे 1% की rate से TCS आएगा, अगर आप timber and forest product sale कर रहे हो, तो उस पे 2.5% की rate से TCS आएगा, अगर आप तेंदू leaf sale कर रहे हो, तो उस पे आपका 5% की rate से TCS आएगा, तो देखिए, section 2060 subsection 1, यह बोलती है, का 5 goods ऐसे होते हैं, जिस पे TCS आएगा, पहले TCS आएगा, अब एक बात समझता है, इसमें seller कौन होना चाहिए, एनी person, but obviously individual HOF को TCS यहाँ तभी collect करना है, जब last year का turnover 1 crore से जादा है, या gross receipt 50 lakh से जादा है, पहले बायर कौन होना चाहिए, कोई भी person है, यहाँ पे rate क्या होनी चाहिए, यह rate में discuss कर चुगा हो, अब यहाँ declaration दे देता है, कि यह जो भी goods खरीद रहा है, वो किसी और goods के manufacturing में use होने वाला या power generation में use हो रहा है, उस particular case में यहाँ पे TCS है, वो collect करने की ज़रूत ने, एक और चीज़ समझना है, अगर buyer मानलो इन goods को personal consumption के लिए खरीता है, personal consumption का मतलब होता है, जैसे मानलो खुद के पीन या फिर कोई भी mines and query है, इसको क्या करते हो, अगर आप lease and license पे देते हो, lease and license पे जैसे government क्या करती है, coal mines वगरा lease पे देती है, तो जो भी lease rent collect करेंगे, उसके साथ मैं 2% की rate से TCS भी यहाँ पे collect करना पड़ेगा, उसके बाद मैं आपकी एक section आती है, that is the 2060 subsection 1F, F को याद र आएगा, तो कोई भी motor vehicle sale करता है, तो seller जो है, वो क्या करेगा, आगे वाले बायर से 1% की rate से TCS collect करेगा, लेकिन इसमें एक चीज समझना, अगर कोई seller है, उसमें अगर मानलो यहाँ पे TCS retail sale पे ही आएगा, अगर wholesale sale हो रही है, जैसे BMW इंडिया ना नवनीत motor को motor vehicle sale किया, त इसको बोलते है, OTPP, OTPP का मतलब होता है, overseas tour package program, आप foreign गुमना चाते हो, OTPP book कराते हो, तो OTPP पे 5% की rate से TCS आएगा, और दूसरी चीज यह है, कि मानलो इंडिया के बाहर, आप क्या करते हो, कुछ पैसा बेजना चाते हो, under the LRS scheme, और LRS scheme में इंडिया के बाहर पैसा बेज रहे हो, पता है, 7 lakh rupees से जादा बेज रहे हो, तो 7 lakh rupees से जादा बेज रहे हो, तो उस particular case में, जो भी in excess of 7 lakh rupees रहेगा, उस पे आपका 5% की rate से TCS आजाएगा, तो यहाँ in excess of 7 lakh पे 5% की rate से TCS आएगा, लेकिन एक चीज समझना है, वो जो पैसा आप इंडिया के बाहर ब एज करके, यह section यह बोलती है, कि अगर कोई भी seller है, और seller ने क्या किया है, seller का last year का turnover जो है, वो आपका 10 करोट से जादा था, तो seller का last year का turnover 10 करोट से जादा था, और seller ने क्या क्या, good sale किया, और good sale किया, उसका जो consideration receive हो रहा है, वो 50 lakh से जादा हो रहा है, तो जो भी in excess of 50 lakh rupees ह उस पे आपका 0.1% की rate से seller TCS collect करेगा, तो देखिए, अगर 2061H क्या बोलता है, कि अगर कोई भी seller है, जिसका last year का turnover है, वो 10 crore से जादा है, और इस साल उसने जो sale किया था, किसी भी person से जो concentration collect कर रहा है, वो 50 lakh से जादा है, तो in excess of the 50 lakh पाले वे 1.1%, 0.1% है, उस rate से TCS collect करेगा जैसा 194Q में था, और 194Q में क्या था 0.1% की rate से, और यहाँ पे भी है आपका 0.1% की rate से TCS आएगा, लेकिन एक चीज समझदा, 2061H में seller TCS collect नहीं करेगा, अगर कही न कहीं TDS कर चुका है, तो जैसे 194Q में TDS कर चुका है, तो यहाँ पे seller है, वो TCS collect नहीं करेगा, या फिर को एक और चीज समझना, TCS में भी एक concept यह होता है, कि जो भी आपका buyer रहेगा, buyer को अपना pen number या आधार number देना पड़ेगा, अगर उसने pen number या आधार number नहीं दिया, तो आपकी rate क्या हो जाएगी पता है, rate multiply by twice the rate, और आपका 5% whichever is higher की rate से TCS से वो collect करना पड़ेगा, लेकिन ए 061H में आपका क्या होगा, 5% की जगे आपका 1% है, उस rate से TCS है, वो collect होगा, अब एक और चीज समझता है, यहाँ पर, sir, एक section आती है, TDS और TCS में, अगर मानलो कोई भी person ऐसा है, जो pay है, जिसको आप TDS काटना है, तो pay है, या फिर मानलो कोई भी ऐसा buyer है, उसने अगर last year क written file नहीं किया, और last year का written filing का due date अलरेड़ी जा चुका है, इस previous year से पहले due date जा चुका है, और उसने last year का written file नहीं किया, और last year में उसका जो TDS, TCS deduct हुआ था, collect हुआ था, वो 25,000 रुपेज और more है, अगर last year का उसने written file नहीं किया, और last year में जो TDS, TCS deduct हुआ है, वो 50,000 रु काटना पड़ेगा, वो कौनसी रेट से काट होगे, twice the rate और 5% whichever is higher है, उस rate से TDS काट होगे, अब एक और चीज समझता है, इस TDS topic में और TCS topic में आपको जो मैंने यहाँ पर पढ़ाया, वो तो आपको ध्यान दे रही है, उसके साथ साथ में कुछ और चीज है, जो मैं आपको notice 10,000 है, तो TDS काटना है, contract के किसमें more than 30,000, more than 1 लेके तो TDS काटना है, exact amount है, तो TDS नहीं काटना है, बढ़ तीन cases में exact amount है, तो भी TDS काटना है, कैसे याद रखोगे, एक तो 192A में, 192A में 50,000 और मोर बोला है, मिस exactly 50,000 है, तो भी TDS काटना है, एक और चीज ध्यान रखना 194DA में, 194DA में देखिए, जो life insurance policy का maturity है, 1,00,000 और मोर है, तो भी आपको TDS काटना पड़ेगा, मिस यहाँ पे exactly 1 लेके, तो भी TDS काटना है, और एक और ध्यान रखना 194IA में, 194IA में आपका exactly 50,000,000 रुपेज और मोर है, बाकी सब जगे more than लिखा हुआ है, यहाँ तीन section ऐसी ह जिसमें वो limit और उससे ज़्यादा है, तो TDS काटना है, अधर section में more than that amount है, तो ही TDS काटना है, एक और चीज़ समझना, जितनी भी TDS की section है ना उसमें क्या होता है, अगर वो limit को cross हुआ, तो जैसे ही limit cross कर जाती है, तो पूरे पे TDS काटेगा, लेकिन कुछ चीज़ों को छ काटना है, 50 lakh से उपर वाला रहेगा, उस पे TDS काटना है, एक और चीज़ समझना, अगर मैं TCS की बात करूँ, तो TCS में भी ऐसा है, लेकिन एक चीज़ ध्यान तकना, यहां LRS वाला case है, जो liberalized remittance scheme वाला है, उसमें 7 lakh के उपर वाले amount पे 5% की rate से है, वो TCS है, वो collect करना ह एक और चीज़ समझना, TCS के case में, एक तो आपका वो कौन सा वाला 2061G में LRS वाला, कि 7 lakh से उपर है, तो उपर वाले amount पे 5% की rate से TCS आएगा, और दूसरा 2061H के case में, अगर आपका 50 lakh से जादा है, तो 50 lakh के जादा वाले पे आपका TCS है, वो 0.1% की rate से आएगा, एक और च के case में, और दूसरा तुमारा 2061H के case में, तो 1H के case में and 1F के case में, इन दो cases में consideration received होता है, तब ही आपको TCS है, वो collect करना पड़ेगा, एक और चीज़ समझना, जहां पे भी TDS, TCS की rate पड़ी है, वो flat rate है, लेकिन अगर आप किसी non-resident foreign company का, या फिर salary के case में, अगर TDS है, तो उस particular case में, आपको health and education science है, या surcharge है, उसको आपको consider करना पड़ेगा करगे, ठीक है, चलिए, तो ये जो TCS वाला part था, और TDS वाला part था, जिसको मैंने आपको revise कराया, और I think मैंने यहां पे 40-45 minutes लिया, और 40-45 minutes में almost sections है, ये intermediate के लिए तो बहुत ज़्यादा helpful रहने वा कराया, obviously exhaustive revision lecture already डाला हुआ है, जो 3 घंटे का है, तो 3 घंटे का exhaustive revision lecture already आपके लिए डाला था, ये quick revision था TDS and TCS के बारे में, you got my point or not, yes, एक और point ध्यान रखना, TDS है, उस वो GST पे नहीं आता, but TCS है, वो including GST आता है, TDS not applicable on GST component, but TCS है, वो आपका including GST आता है, ठीक है, so thanks a lot people that's enough for today from my side, मैं ट्राइ करूंगा, चोटे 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 revision lecture है, quick revision lecture, जब भी मेरे को time मिलेगा, I will put on YouTube, thank you, bye